So hi guys welcome to the new video so आज इस वीडियो में रिव्यू देने वाला हूँ एक amazing पेंसिल का, जो है एक Mechanical Pencil. अगर आप स्केचिंग में बिगिनर्स हैं, इंटरमीडिएट लेवल पर हैं या प्रोफेशनली काम करते हैं, commission work draw करते हैं, तो भी आप इस पेंसिल का यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको सिंपली डिज़ाइनिंग करनी है या आपको डिटेलिंग में जाना है तो भी आप इस पेंसिल का यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए कैमरे को लेकर चलते हैं पेंसिल की तरफ। तो ये है वो गाइस Mechanical Pencil जो कि ईज़ाडोरी की तरफ से है। तो first of all thank you Isadori for this amazing pencil. And मैं आपको यहाँ पे एक और बात बता दूँ कि ये कोई पेड प्रमोशन नहीं है, मैं अपनी मर्ज़ी से यहाँ पे ये रिव्यू दे रहा हूँ। सो चलते हैं पेंसिल के फीचर की तरफ। आपको जैसे कि यहाँ पे दिख रहा है दो कलर्स में ये पेंसिल अवेलेबल है। अगर मैं बात करूँ ये मुनामी कंपनी से एंड मेड इन कोरिया है, ये मेड इन इंडिया नहीं है। एंड दो कलर्स में अवेलेबल है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो। जो ब्लू कलर है वो 0.7 mm है एंड जो ब्लैक कलर में है वो 0.5 mm है। एंड अगर पेंसिल के वेट की बात करें तो काफ़ी लाइट है, जिससे हम स्मूथ शेडिंग कर सकते हैं। यहाँ पे जो इसकी जो ग्रिप है वो रिप्ड है, जिससे कि बिल्कुल भी आपका हैंड जो है स्लिप नहीं होगा एंड आप काफ़ी ईजिली पेंसिल को यूज़ कर सकते हो डिज़ाइनिंग में या डिटेलिंग वर्क में। जो लेड है वो काफ़ी ज़्यादा हार्ड है, जिससे ब्रेकेज बहुत कम होगा एंड आप काफ़ी एंड लॉन्ग टाइम तक इससे काम कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर बात करें प्राइस की तो गाइस बिल्कुल ही अफोर्डेबल प्राइस है और ये आपको मिल रही है ओनली वन सिक्सटी रुपीज़ में। एंड अगर आपने लास्ट ट्यूटोरियल नहीं देखा है Satinder Sartaj का, इसमें भी मैंने कहीं कहीं इस पेंसिल का यूज़ किया है। एंड यहाँ पे फेस शेडिंग में मैंने काफ़ी यूज़ किया है, यहाँ पे क्लोथ पार्ट में भी मैंने इसका काफ़ी यूज़ किया। जो इससे नेक्स्ट वीडियो होगी वो क्लोथ ट्यूटोरियल पे होगी, क्योंकि ये इसका ट्यूटोरियल रह गया था। एंड अगर आप बाकी के आपने ट्यूटोरियल नहीं देखे तो वो आप जाकर चेक कर सकते हैं, आपको ऊपर आई बटन में लिंक मिल जाएगा। तो इसमें भी मैंने इन्हीं पेंसिल का यूज़ किया है यहाँ पे डिटेलिंग देने के लिए। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कितनी बेस्ट है। एंड अगर हम प्राइस की ही मैं यहाँ पे बात कर रहा तो वन सिक्सटी रुपीज़ में ये प्राइस है। ना तो ये ज़्यादा चीप है एंड ना ही ज़्यादा ये एक्सपेंसिव है एंड काफ़ी लाइट है। अगर आप एक प्रोफेशनली काम करना चाहते हो तो Mechanical Pencil के साथ, क्योंकि डिटेलिंग ज़्यादा अच्छी आती है, तो आप इन पेंसिल का यूज़ कर सकते हो। एंड अगर आप बाय करना चाहते हो इस पेंसिल को तो आप बाय कर सकते हो। आपको जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा ईसाडोरी की वेबसाइट का, जहाँ से आप डायरेक्टली परचेज़ कर सकते हो। एंड गाइस अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर करना। एंड हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए ट्यूटोरियल और एक नए रिव्यू के साथ। Thanks for watching.